मुख्य द्वार में पानी का छिड़काव करने से घर में नकारात्मक और बुरी शक्तियां प्रवेश नहीं कर पाती हैं। यह एक कवच की तरह काम करता है। पानी का छिड़काव अच्छा माना जाता है। घर के सामने पानी का छिड़काव करना कई मायनों में फायदेमंद होता है। सुबह जल्दी उठकर स्नानादि से निवृत्त हो जाएं और नियमित रूप से घर के मुख्य द्वार पर तांबे के कलश में जल भर के छिड़काव करें। ये उपाय करने से घर में धन धान्य और सुख समृद्धि बनी रहती है। इसके अलावा घर के हर व्यक्ति का स्वास्थ्य उत्तम रहता है। साथ ही घर से नकारात्मक ऊर्जा दूर होकर सकारात्मक ऊर्जा बढ़ जाती है। घर की दहलीज पर हल्दी मिले पानी का छिड़काव करना अत्यंत शुभ माना जाता है। सुबह उठकर स्नान आदि से निवृत्त हो जाएं। अब तांबे के कलश में जल भरें और एक चुटकी हल्दी मिला लें। इस पानी से छिड़काव मुख्य द्वार के दोनों तरफ करें। इस उपाय से आसपास का माहौल स्वस्थ बना रहेगा, साथ ही घर में धन और ऐश्वर्य की कमी नहीं होगी। घर के मुख्य द्वार पर नमक के पानी का हफ्ते में एक बार छिड़काव जरूर करना चाहिए। नमक में नकारात्मकता दूर करने की क्षमता होती है। इसके अलावा रोग, दोष, शोक आदि सबको नमक के पानी के छिड़काव से दूर रखा जा सकता है।